हाई फ्रेंस आज हम बनाएंगे बीन्स की सब्जी जो वजन में हमारा अधा किलो है और इसको मैंने साफ करके धुल लिया है और अब हम इसको दोनों तरब से काट देते हैं और ये इसकी सब्जी बहुत अच्छे बनती हैं हम कम मसालों में भी बनाएंगे और एकदम सिंपल सी बनेगी तो इसको मैंने छोटे-छोटे टुकडो में काट लिया है इस तरह से तो इस तरह से काट लेना है तो मैंने सारे बीन्स को इस तरह से काट लिया है और अब हम इसको साईड कर देते हैं और मैं ले लेती हूँ प्याज ये प्याज हमारे तीन है हम इसको भी चोटे-चोटे टुकडे में काट लेते हैं तो प्याज को इस तरह से बारीक-बारीक कट कर लेना है इस तरह से और मैंने प्यास को चौप कर लिया है अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं यानि प्लेट में रख देते हैं और फिर चलते हैं हम अपने गैस पर तो मैंने गैस पर कढ़ाई चढ़ा दी है और कढ़ाई हम गरम होने देते हैं गरम होने के बाद हम इसमें डाल देंगे ओयल ओयल हमारा तीन से चार चम्मच है और फिर इसके बाद डाल देंगे इसमें हम कटे हुए प्याज तो मैंने प्याज को डाल दिया है अब हम प्याज को सॉफ्ट करेंगे इसको golden नहीं करना है, हलका soft ही करना है तो मेरा प्यास soft हो चुका है, अब हम इसमें डाल देते हैं कटे हुए beans अब beans को भी मिला लेंगे हम इसमें अब इसमें जाएंगे हमारे कुछ मसाले आधी चमच, हल्दी पाउडर आधे चमच, मिर्ची पाउडर आधे चमच, धनिया पाउडर और आधे चमच, जीरा पाउडर और एक चमच, मैं नमक डाल देती हूँ और इन सब को हम कर लेंगे, मिक्स तो मैंने सब को मिक्स कर लिया है अब हम इसके उपर लगाएंगे ढखकन इसमें पानी कुछ भी नहीं डालेंगे और हम इसको ढखकर पकाएंगे यह हमारी सबजी बहुत जल्दी तैयार होती है और हम इसको तब तक ढखकर पकाएंगे जब तक कि यह सबजी गल न जाये और हम पानी इसमें तो बिल्कुल भी नहीं डालना है और बीच बीच में हम इसको चला कर देखते भी रहेंगे ताकि नीचे तले में जले नहीं और ये हमारी सबजी बहुत टेस्टी बनती है बहुत सिम्पल सी है फटफट बन जाती है जब कभी सबजी मनना कहे बनाने का तो इस तरह से ये सबजी बना लिया करें तो हमारी सबजी तेयार हो चुकी है अब हम अपने सबजी को एक प्लेट में निकाल लेते हैं हमारी सबजी कितनी खिली खिली बनी है तो चलिए अपने सबजी को हम निकाल लेते हैं तो एक बार ज़रूर बनाईए हमारे तरीके से ये सबजी जरूर बनाएए बहुत मज़े के लगते हैं तो मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है तो एक बार बनाकर जरूर देखिए इस सबजी को बहुत मज़े के लगेंगे तो मैंने प्लेट में निकाल लिया है और ये हमारी सबसी की छूटी सी रेस्पी कैसी लगी पसंद आये तो लाइक कर दे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले थाकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके